Hello friends, welcome to the point solution. कैसे हो आप सब? तो dfccil 2023 के रिक्रूटमेंट में यहाँ पे जो हम लोग, अ, history of indian railway का practice set देख रहे थे, उसके बाद हमने जनरल साइंस का practice set शुरू किया था, जिसमें ये हमारा सेकंड क्लास है, ठीक है। पहली क्लास हम लोग ऑलरेडी डन कर चुके हैं। सो यहाँ पे मैंने पहले ही आपको बताया कि 40-40 क्वेश्चन हम लोग करेंगे, ठीक है, और जिसमें एक्सप्लेनेशन नहीं होगा। अ, ये केवल एक रिवीजन पर्पज से चल रहा है, ठीक है। बाकी अगर आपको इसको अच्छे से पढ़ना है सीबीटी सेकेंड के लिए, सो आप लोग इसका पहले अच्छे से इसको थ्योरी वाला पार्ट है वो कंप्लीट करिए, ठीक है। उसके बाद आप इसके practice set या फिर जो भी इसका रिवीजन वगैरह है वो करिए, ठीक है। तो ये केवल सीबीटी फर्स्ट के लिए चल रहा है, ठीक है, सीबीटी फर्स्ट के लिए, जिसमें कि आपका क्या है कि 15 नंबर का आपसे पूछा जाएगा ये, ठीक है, साइंस, और सीबीटी सेकंड में ये आपका 24 नंबर का पूछा जाएगा। सो ठीक है, फिर चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। मूव करते हैं हम लोग सीधे क्वेश्चंस की तरफ। तो आज का जो पहला क्वेश्चन, मतलब कि इकतालीसवां क्वेश्चन, क्योंकि 40 क्वेश्चन हम लोग ऑलरेडी कर लिए हैं, सो वो आपके सामने है कि the number of RBC count in an adult male is, एक वयस्क पुरुष में आरबीसी गिनती की संख्या है। सो आपने भी जब ब्लड टेस्ट कराया होगा तो आपने देखा होगा आरबीसी काउंट वहाँ पे दिखाया जाता है। सो उसकी नॉर्मल रेंज यहाँ पे क्या होती है, अगर हम बात करें तो ये 4.7 से 6.5, 3.8 से 5, या फिर 4.2 से 5.4 मिलियन, या फिर 4 से 5.5 मिलियन तक। सो जो नॉर्मल रेंज होती है वो भी अडल्ट मेल की अगर हम बात करें, सो ये आपका होता है 4.7 से लेकर के 6.1। अब कहीं कहीं पे देखे होगे, ठीक है, 6.1 दिखाया जाता है, लेकिन ये आरआरबी जेई 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसमें यही ऑप्शन में था, ठीक है, 6.5 मिलियन तक रेंज था। सो जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन 4.7 से लेकर के 6.5 मिलियन, ठीक है। और इसको कैसे लिखा जाता है, सो ये आपका लिखा जाता है मिलियन सेल्स, ठीक है, सेल्स पर एमसीएल, मतलब माइक्रो लीटर, ठीक है, पर माइक्रो लीटर कितना होता है ये 4.7 से 6.1 मिलियन। और वहीं पे अगर हम बात करें, ये तो अडल्ट मेल का है, अडल्ट फीमेल की अगर हम बात करें तो वो कितना होता है 4.2 से 5.4 मिलियन, किसके लिए, फीमेल अडल्ट के लिए, ठीक है, फीमेल अडल्ट के लिए। और बच्चों के लिए कितना होता है, सो 4 से लेकर के 5.5 मिलियन तक, ठीक है, बहुत ज़्यादा इसमें अंतर नहीं होता है। लेकिन यहाँ पे जो आपका अडल्ट के लिए पूछा है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका 4.7 से 6.5 मिलियन सेल्स पर एमसीएल। और इसको कहीं कहीं पे लिखा जाता है मिलियन, ठीक है, मिलियन पर क्यूबिक एम एम, ठीक है, इसमें भी डिनोट किया जाता है। सो आपका फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि one barrel of oil is equal to which one of the following, एक बैरल तेल निम्नलिखित में से किसके बराबर होता है। सो काफ़ी आपने सुना होगा कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेलों की कीमत घट रही है, बढ़ रही है, तो वो किस में मेजर किया जाता है, वो बैरल में मेजर किया जाता है, प्रति बैरल बताया जाता है आपको, ठीक है। सो जो क्रूड ऑयल होता है, ठीक है, ठीक है, जो क्रूड ऑयल होता है उसकी जो कीमत होती है अंतर्राष्ट्रीय बाजार में वो प्रति बैरल देखी जाती है। जैसे फ़िलहाल में अगर हम बात करें तो लगभग ये, आ, मतलब कुछ दिन पहले की बात है कि सत्तर डॉलर, ठीक है, सत्तर डॉलर प्रति बैरल था, ठीक है, कितना था, सत्तर डॉलर प्रति, अ, बैरल। सो एक बैरल में कितना लीटर होता है ये अगर आपको पता करना है तो वो कितना होता है, वन बैरल जो होता है ये आपका बराबर होता है one fifty eight point नाइन एट सेवन, ठीक है, लगभग इतना के करीब होता है, मतलब मान लीजिए आप एक सौ उनसठ लीटर के करीब होता है, ठीक है। सो इतना, और इसका जो प्राइस है आप देख सकते हो सत्तर डॉलर। अगर सत्तर डॉलर का मतलब कि कितना हो जाएगा यहाँ पे, लगभग एक डॉलर आपका एट्टी टू रुपीज़ के बराबर होता है अपने इंडिया में। सो अगर आप इसको कैलकुलेट करोगे तो ये लगभग आपका हो जाएगा five thousand seven hundred and forty rupees, मतलब आपको एक सौ उनसठ लीटर जो है वो इतने रुपए मिल रहा है पाँच हज़ार सात सौ चालीस रुपये में। सो आप सोचिए कि एक लीटर कितने में मिलता होगा। एक लीटर आपको अगर पता करना है तो आप सिंपली इसको डिवाइड कर दीजिए एक सौ उनसठ से, ठीक है। तो आप अगर इससे डिवाइड करोगे तो लगभग ये आएगा छत्तीस या सैंतीस रुपये के करीब आएगा, ठीक है। सो सोचिए कि छत्तीस रुपये का जो पेट्रोल है वो आपको लगभग सौ रुपये के करीब मिलता है, ठीक है। इस टाइम पे जो पेट्रोल की कीमत है लगभग सौ रुपये के करीब है, हर जगह पे अलग-अलग है लेकिन सौ रुपये के करीब है सबका। सो छत्तीस रुपये की चीज़ आपको सौ रुपये में मिल रहा है। ये इसलिए क्योंकि इसमें राज्य सरकार, केंद्र सरकार काफ़ी सारे मतलब आपको वैट देखने को मिलता है, मतलब राज्य सरकार का अलग से वैट, फिर केंद्र सरकार अपना टैक्स लगाती है, प्लस ट्रांसपोर्टेशन का खर्च, काफ़ी सारे सब करने के बाद ये आपको छत्तीस से लेकर के कहाँ कितने रुपए मिलता है, सौ रुपये तक, ठीक है। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, जो एक बैरल तेल की कीमत है वो कितनी, सॉरी एक बैरल जो तेल होता है उसको जो मेजर किया जाता है लीटर में वो कितना होता है, सो एक सौ उनसठ लीटर, ठीक है। सो सेकेंड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, humans can't digest grass like cows because of the presence of, मनुष्य गाय की तरह घास को पचा नहीं सकते, ये किसकी उपस्थिति के कारण होता है? सो देखिए जो ह्यूमन होते हैं, ह्यूमन बॉडी होती है वो घास को पचा नहीं पाती है। इसकी वजह क्या है? क्या घास में क्लोरोफिल पाया जाता है, क्या घास में कीटनाशक होता है, क्या घास में प्रोटीन होता है? सो ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि घास में क्या होता है, सेल्यूलोज होता है, और सेल्यूलोज को पचाने के लिए हमारे शरीर में कोई एंजाइम नहीं होता है, इस वजह से इसको हम पचा नहीं पाते हैं। सो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। घास में सेल्यूलोज की उपस्थिति के कारण जैसे गाय घास को पचा लेती है वैसे ह्यूमन बॉडी इसको पचा नहीं पाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि which of the following device uses ultrasonic waves for getting image of internal organs of human body. निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण मानव शरीर के आंतरिक अंगों की छवियां प्राप्त करने के लिए अल्ट्रासोनिक तरंगों का उपयोग करता है? सो, यहाँ पे देखिए, अगर आपको अपने बॉडी के अंदर का इमेज लेना है सो उसके लिए कौन सा स्कैनर यूज़ किया जाता है। लेकिन यहाँ पे काफ़ी सारे स्कैनर हो सकते हैं, लेकिन अब इसने क्वेश्चन में पूछ दिया है कि कौन से अल्ट्रासोनिक वेव का यूज़ किया जाता है, ठीक है। सो जो करेक्ट आंसर है आपका अल्ट्रासोनिक स्कैनर, ठीक है। यहाँ पे अल्ट्रासोनिक स्कैनर के थ्रू आप मतलब अपने बॉडी के अंदर के जितने भी ऑर्गन्स हैं उनको उनका इमेज देख सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि which of the following determines the loudness और सॉफ्टनेस ऑफ the sound. निम्नलिखित में से कौन ध्वनि की तीव्रता या फिर कोमलता को निर्धारित करता है? सो देखिए, अगर हम जो साउंड होता है उसकी सॉफ्टनेस और लाउडनेस की बात करें तो आप जब कभी कोई रिकॉर्डिंग वगैरह ऑन करते होगे, ठीक है, अपने मोबाइल में वॉइस रिकॉर्डिंग वगैरह, तो आप देखते होगे कुछ ऐसा ऐसा आपको दिखता है, ठीक है, ऐसा ऐसा। तो जैसे जैसे आप तेज़ बोलते हो तो ये और भी मतलब ऊपर उठता है, जैसे आप फिर स्लो हो जाते हो तो ये एकदम नीचे हो जाता है, कुछ नहीं बोलते हो तो ये एकदम ऐसे लाइन में ही चलने लगता है। सो ये बेसिकली क्या होता है, जो ऊपर से नीचे तक आप देख रहे हो, ये बेसिकली क्या होता है, ये एम्पलीट्यूड होता है। और यही क्या करता है, डिसाइड करता है आपके लाउडनेस, आपके जो आपका साउंड होता है उसके लाउडनेस या फिर सॉफ्टनेस को, ठीक है। सो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, लाउडनेस और सॉफ्टनेस को कौन डिटरमाइन करता है, सो ऑसिलेशन, जिसका मतलब दोलन होता है, या फिर फ्रीक्वेंसी आवृत्ति, या फिर एम्पलीट्यूड आयाम। सो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका एम्पलीट्यूड, ठीक है, आयाम, ठीक है, ये डिसाइड करता है जो आपका वॉइस होता है उसके लाउडनेस या फिर सॉफ्टनेस को। और वहीं पे अगर हम बात करें फ्रीक्वेंसी की, सो अगर आपका जैसे, अ, वॉइस है, ऑडियो है, जो भी है, वो कुछ ऐसे है, ठीक है, ऐसे ऐसे मान लीजिए है। सो ये अभी फ्रीक्वेंसी मान लीजिए इतनी है, और फ्रीक्वेंसी बढ़ाने का क्या मतलब हो गया कि आप क्या कर रहे हो, इतने में ही कई साइकिल आपने रिपीट कर दिया, ठीक है। सो यहाँ पे आपने क्या कर दिया, फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज़ कर दिया। तो आपने कभी-कभी देखा होगा कि एक जो आवाज़ होती है उसमें एक पिच बोलते हैं कि पिच को बढ़ाइए या अधिक करिए या कम करिए। सो पिच अगर मान लीजिए यहाँ पे बैलेंस है, जीरो पे है, अगर आप इसको इंक्रीज़ करते हो तो आपकी आवाज़ क्या होने लगती है, तीखी होने लगती है, मतलब कानों को बहुत ज़्यादा चुभती है। सो ये कब होता है, जब हम फ्रीक्वेंसी को क्या करते हैं, इंक्रीज़ करते हैं। और वहीं पे अगर हम फ्रीक्वेंसी को क्या करें, डिक्रीज़ कर दें, फ्रीक्वेंसी को ऐसे डिक्रीज़ कर दें, सो क्या होगा यहाँ पे कि जो आपकी आवाज़ है वो हल्का सा मोटी हो जाएगी, लेकिन उतना कानों को चुभेगी नहीं, ठीक है। आप भी किसी सॉफ्टवेयर में ऐसा करके देख सकते हो। सो ये फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है आपका जो पिच होता है, ठीक है, जो पिच होता है साउंड का, ये किस पे डिपेंड करता है, आपका पिच जो होता है वो आपका फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है, आवृत्ति पे, ठीक है। सो बट यहाँ पे लाउडनेस और सॉफ्टनेस जो है साउंड की वो किस पे डिपेंड करती है, एम्पलीट्यूड। तो एम्पलीट्यूड यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि which of the following pollutants is the major contributor to the photochemical smog. निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषक फोटोकेमिकल स्मॉग में प्रमुख योगदान करता है, ठीक है। सो वैसे तो फोटोकेमिकल स्मॉग मतलब इसका मतलब क्या होता है एक्चुअली, जो धुंध कोहरा आप देखते हो उसी को बोलते हैं, ठीक है। सो ये एक तरीके का क्या है, वायु प्रदूषण। सो फोटोकेमिकल स्मॉग जो होता है उसमें मेजर कंट्रीब्यूटर क्या होता है, वैसे तो काफ़ी सारे कंट्रीब्यूटर होते हैं, मेजर कंट्रीब्यूटर की बात करा जा रहा है। तो ये भी क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया था उसमें जो करेक्ट आंसर दिया गया था वो दिया गया था ओजोन को, ठीक है। जो सी है यहाँ पे करेक्ट आंसर है ओजोन, लेकिन कहीं कहीं पे आप देखोगे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को भी यहाँ पे करेक्ट आंसर दिया गया है, ठीक है। लेकिन अब एग्जाम जैसा ले वैसा ही आपको भी देना है, ठीक है। तो एग्जाम में अभी तक जो बताया गया है वो ओजोन को बताया गया है। सो यहाँ पे आप करेक्ट आंसर किसको टिक करोगे, ओजोन को। जो मेन कंट्रीब्यूटर है फोटोकेमिकल स्मॉग का वो कौन है, ओजोन। ये जो ये क्या करता है, मतलब सनलाइट जो होता है उसके साथ रिएक्शन करके क्या करता है, आपका फोटोकेमिकल स्मॉग बनाता है। जो सनलाइट होता है उससे ओजोन हो गया आपका, नाइट्रोजन ऑक्साइड हो गया, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड हो गया, ये सब मिलकर के क्या करते हैं, फोटोकेमिकल स्मॉग बनाते हैं। लेकिन उसमें जो मेजर कंपोनेंट बताया गया है वो कौन सा है आपका, ओजोन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, haemoglobin is the protein inside red blood cells that carries. Haemoglobin लाल रक्त कोशिकाओं के अंदर का प्रोटीन है जो निम्न को वहन करता है। सो यहाँ पे देखिए आपका जो क्वेश्चन है थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट क्या, थोड़ा फेमस क्वेश्चन है, ठीक है। सो हीमोग्लोबिन एक प्रोटीन है, जैसा कि पहले भी हम लोग देख चुके हैं, जो रेड ब्लड सेल्स के अंदर पाया जाता है। सो ये करता क्या है, ये बेसिकली क्या करता है कि फेफड़ों और गलफड़ों से शरीर के भीतर ऑक्सीजन युक्त रक्त ले जाने का काम करता है, ठीक है। सो अगर हम बात करें ऑक्सीजन युक्त ब्लड ले जाने का काम, मतलब ऑक्सीजन युक्त ब्लड ढोने का काम कौन करता है, सो ये हीमोग्लोबिन करता है। सो यहाँ पे ऑक्सीजन क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा आंसर, ठीक है। सो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा ऑक्सीजन। अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि which among the following disease is very rare in woman as compare to its occurrence in man. So निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी पुरुषों की तुलना में महिलाओं में बहुत दुर्लभ है, ठीक है। तो पुरुषों की तुलना में महिलाओं में बहुत कम ही देखने को मिलता है ये रोग, वो कौन सा है? Myopia, kidney stone, brain tumour या फिर कलर ब्लाइंडनेस। सो जो करेक्ट आंसर है आपका कलर ब्लाइंडनेस, ठीक है। तो यहाँ पे ये औरतों में काफ़ी कम देखने को मिलता है, रेयर ही देखने को मिलता है, मतलब 0.4% केवल ये औरतों में देखने को मिलता है, जबकि 8% अगर हम बात करें तो ये मैन में देखने को मिलता है। सो यहाँ पे कलर ब्लाइंडनेस मतलब औरतों को कलर पहचानने में कभी दिक्कत नहीं होती है, मतलब आप ऐसा सोच सकते हो, ठीक है। सो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन आपका क्या है, करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि which of the following is to be found in nail polish remover. Nail polish remover में निम्नलिखित में से क्या पाया जाता है? एसीटोन या फिर बेंजोन या फिर petroleum ether, acetic acid. So nail polish जो रिमूवर होता है उसमें आपका पाया जाता है एसीटोन, ठीक है। सो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है, एसीटोन। एसीटोन आपके नेल पॉलिश रिमूवर में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, a gas thermometer is more sensitive than a liquid thermometer because, एक गैस थर्मामीटर तरल थर्मामीटर की तुलना में अधिक संवेदनशील होता है क्योंकि, सो देखिए अगर हम बात करें कि जो थर्मामीटर होता है उसमें आपका एक गैस थर्मामीटर और एक लिक्विड थर्मामीटर होता है, तो इनमें से ज़्यादा सेंसिटिव कौन होता है और क्यों होता है, ठीक है। और इसमें अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा सेंसिटिव कौन होता है, गैस थर्मामीटर, जैसा कि क्वेश्चन में ही बता दिया गया है कि ये ज़्यादा सेंसिटिव होता है लिक्विड थर्मामीटर से। तो क्यों ऐसा होता है, क्योंकि जो गैस होता है आपका गैस, इसको अगर हल्का सा भी आप टेम्परेचर दोगे, ठीक है, तो ये जल्दी एक्सपेंड करेगा इन कंपेरिजन टू जो आपका लिक्विड होता है, ठीक है। सो लिक्विड के कंपेरिजन में अगर आप टेम्परेचर सेम अमाउंट में अगर आप क्या करते हो, इंक्रीज करते हो, सो यहाँ पे गैस में ये जल्दी क्या करेगा, एक्सपेंड कर जाएगा in comparison to liquid. So correct answer क्या हो जाएगा, बी, ठीक है, it expands more than a liquid. So B option यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, राइट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, in the atmosphere ultraviolet rays are observed by, observe नहीं यहाँ पे एब्जॉर्ब होना चाहिए था, ठीक है, एब्जॉर्ब बाई, वायुमंडल में जो पराबैंगनी किरणें होती हैं वो किसके द्वारा अवशोषित होती हैं, तो यहाँ पे एब्जॉर्ब्ड होना चाहिए था, ठीक है, किसके द्वारा अवशोषित होती हैं, ये हम लोग बचपन में पढ़ते थे कि जो अल्ट्रावायलेट रेज है इनसे बचने के लिए, इनसे बचाने के लिए हमारे वायुमंडल में कौन सी लेयर होती है, सो ओजोन लेयर, ठीक है। सो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, right. Ozone layer ultraviolet rays को क्या कर लेती है, एब्जॉर्ब कर लेती है। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, who is known as the father of immunology, immunology के जनक के रूप में किसे जाना जाता है, Louis Pasteur, Robert Koch, Landsteiner, Edward Jenner को। सो यहाँ पे किसको जाना जाता है इम्यूनोलॉजी के जनक के रूप में, सो ये आपका हो जाएगा एडवर्ड जेनर, ठीक है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। कभी-कभी आपसे पूछ लिया जाता है जो यहाँ पे father of immunology, father of zoology, ठीक है, काफ़ी सारे मतलब ऐसे ब्रांच है जिनके जनक ही पूछ लिया जाता है। अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि velocity of light is maximum in which of the following, प्रकाश का वेग निम्नलिखित में से किसमें अधिकतम होता है। सो यहाँ पे देखिए अभी हमने साउंड का देखा था, लेकिन इस बार यहाँ पे लाइट का पूछा है, ठीक है, लाइट का। सो लाइट के लिए देखिए क्या होता है, कोई, अ, यहाँ पे जैसे साउंड के लिए एक मीडियम की आवश्यकता होती थी, सो वैक्यूम में कोई मीडियम नहीं होता था, इस वजह से वहाँ पे साउंड का जो वेलोसिटी था वो, अ, सबसे ज़्यादा था। लेकिन यहाँ पे ठीक उल्टा होता है, यहाँ पे, अ, ये जो मीडियम होता है, अ, वो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है यहाँ पे, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ये चल नहीं रहा है इस पर, ठीक है, एक सेकेंड। सो यहाँ पे जो, अ, मीडियम का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उस पर डिपेंड करता है। और अगर हम बात करें यहाँ पे, सो जो हमारा सॉलिड होता है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होता है, मतलब ज़्यादा डेंसर होता है, इस वजह से ये, अ, लाइट की जो वेलोसिटी होती है इसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इंडेक्स के। सो जितना ज़्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा, अ, मीडियम का, उतना ही ज़्यादा डेंसर होगा मीडियम, और उतना ही कम क्या होगा, वेलोसिटी होगा लाइट का, ठीक है। सो यहाँ पे सबसे ज़्यादा किस में होगा, फिर सबसे ज़्यादा वैक्यूम में होगा, ठीक है। सो थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट है, क्योंकि इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होगा मीडियम का सबसे कम होता है। और बाकी ऐसे अगर हम बात करें फिर, अ, इसका जो सही क्रम होगा वो क्या होगा कि सबसे यहाँ पे ज़्यादा मैक्सिमम जो वेलोसिटी होगी वो तो वैक्यूम में हो गई, उसके बाद किसमें होगा, उसके बाद एयर में होगा, मतलब गैस में होगा, उसके बाद किसमें होगा तो लिक्विड में होगा, ठीक है, उसके बाद किसमें होगा आपका सॉलिड में होगा, ठीक है। सो यहाँ पे आपका वैक्यूम क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, the presence of which of the following prevents coagulation of blood inside the human body. निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति मानव शरीर के अंदर रक्त को जमने से रोकती है। सो यहाँ पे देखिए आपने देखा होगा कि ऐसा ऐसा क्वेश्चन पूछता है, मतलब कि पूछता है कि रक्त का थक्का बनने के लिए कौन जिम्मेदार होता है। एक तो ये होता है, और एक होता है कि रक्त का थक्का न बनने के लिए, ठीक है, मतलब अगर आपके बॉडी के ऊपर कहीं भी कट हो जाता है, सो वो क्या होता है कि अगर आप उसको बंद कर देते हो अपने हाथ से ही, ठीक है, सो यहाँ पे एक थक्का बन जाता है जिसको आप बोलते हो ब्लड क्लॉटिंग, ठीक है। और लेकिन अगर यही चीज़ शरीर के अंदर हो जाए, क्योंकि नसों के अंदर जो ब्लड दौड़ता है वो अगर क्या हो जाए, अ, बंद हो जाए, उस पर अगर वो अगर थक्का उसका बन जाए तो दिक्कत हो जाएगा, ठीक है, वो नहीं होना चाहिए। हाँ, बाकी ऊपर आपका जो है वो, अ, ब्लड क्लॉटिंग हो जाना चाहिए, क्योंकि अगर नहीं होगा जल्दी सो काफ़ी सारा ब्लड आपका बाहर निकल जाएगा। सो यहाँ पे क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि which prevents the coagulation of blood. So रक्त का थक्का बनने से यहाँ पे कौन रोकता है, ये पूछा गया। ये नहीं पूछा है कि रक्त का थक्का बनने में कौन सहायता करता है। सो कौन रोकता है इसको, सो हेपेरिन, ठीक है। यहाँ पे थर्ड ऑप्शन क्या है आपका, करेक्ट है। हेपेरिन क्या करता है, ब्लड के कोआगुलेशन को प्रिवेंट करता है, राइट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, acid rain is caused by pollution of the environment by, अम्लीय वर्षा पर्यावरण के प्रदूषण के कारण होता है। सो जो एसिडिक रेन होती है वो किसकी वजह से होती है, सो कार्बन डाइऑक्साइड नाइट्रोजन, या फिर carbon dioxide and carbon monoxide, या फिर ओजोन एंड कार्बन डाइऑक्साइड, या फिर nitrous oxide and sulphur dioxide. So यहाँ पे नाइट्रोजन ऑक्साइड होना चाहिए था, ठीक है।
Nitrogen oxide NO. So nitrogen oxide और सल्फर डाइऑक्साइड की वजह से क्या होता है, एसिडिक रेन होता है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगर पूछे एसिडिक रेन किसके कारण होता है, सो नाइट्रोजन ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड के कारण, ठीक है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि which one of the following element is used in solar cell, निम्नलिखित में से किस तत्व का उपयोग, अ, सोलर सेल में किया जाता है, सिंपली, ठीक है। सोलर सेल में किसका उपयोग किया जाता है, कौन से एलिमेंट का? सो जो आप सोलर पैनल देखते हो, ठीक है, उसमें सिंपली किसका यूज हुआ होता है, सिलिकॉन का, ठीक है, सिलिकॉन एलिमेंट का। सो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि which one of the following is an example of natural acid base indicator, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक एसिड बेस संकेतक का उदाहरण है? सो मेथिल ऑरेंज या फिर phenolphthalein, turmeric, all of the above. So जो यहाँ पे टर्मरिक है जिसको हल्दी बोलते हैं, ये क्या है, नेचुरल एसिड बेस इंडिकेटर है, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पे तो जो, अ, टर्मरिक होता है उसको अगर आप एसिड के साथ मिक्स करते हो सो इसका जो कलर है वो येलो का येलो ही रह जाता है, ठीक है, मतलब रिमेन अनचेंज्ड, ठीक है। और वहीं पे अगर हम बात करें इसको बेस के साथ अगर आप मिक्स करते हो सो ये रेडिश कलर हो जाता है, ठीक है, रेडिश कलर। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये आपका क्या हो गया, नेचुरल एसिड बेस इंडिकेटर, इस वजह से हम इसको नेचुरल एसिड बेस इंडिकेटर बोलते हैं। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। हल्दी क्या है, नेचुरल एसिड बेस इंडिकेटर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, which of the following is a female sex hormone, निम्नलिखित में से कौन सा एक महिला सेक्स हार्मोन है? सो एंड्रोजन या फिर एस्ट्रोजन, ऑक्सीटोसिन या फिर इंसुलिन। सो यहाँ पे अगर हम बात करें फीमेल सेक्स हार्मोन इनमें से कौन है, सो वह है आपका एस्ट्रोजन, ठीक है, एस्ट्रोजन। वहीं पे जो एंड्रोजन है ये मेल कैरेक्टरिस्टिक में देखा जाता है, और जो ऑक्सीटोसिन है ये एक हैप्पी हार्मोन है, ठीक है, ये मेल और फीमेल दोनों में होता है, ठीक है, मेल और फीमेल दोनों में। और वहीं पे इंसुलिन जो होता है ये आपके पेनक्रियाज में, अ, पाया जाता है हार्मोन, सो ये भी आपका मेल एंड फीमेल दोनों में होता है, ठीक है। सो यहाँ पे जो अगर हम बात करें महिला सेक्स हार्मोन का, सो ये आपका कौन है, एस्ट्रोजन, करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, golden rice is a rich source of, golden चावल एक समृद्ध स्रोत है किसका? सो गोल्डन राइस की बात करें अगर हम लोग, सो इसमें सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है, विटामिन ए, ठीक है। सो फर्स्ट ही ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। गोल्डन राइस अगर पूछे कि इसमें सबसे ज़्यादा, अ, किसका ये स्रोत है, किसका समृद्ध स्रोत, स्रोत है, तो ये आपका हो जाएगा विटामिन ए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि which one of the following metal is called the metal of future, निम्नलिखित में से किस धातु को भविष्य की धातु कहा जाता है, ठीक है। सो कॉपर, आयरन, एल्यूमिनियम या फिर टाइटेनियम। सो यहाँ पे अगर हम बात करें कि फ्यूचर, मेटल ऑफ फ्यूचर किसको बोला जाता है, तो ये बोला जाता है टाइटेनियम को, ठीक है। टी आई इसका होता है, अ, symbol, T I, titanium, atomic number 22 होता है। क्यों बोला जाता है, क्योंकि एक्चुअली ये जो टाइटेनियम होता है इसमें, अ, जंग वगैरह थोड़ा कम लगता है, ठीक है। अगर ये मॉइस्चर के कांटेक्ट में आता है तो जंग लगने की संभावना काफ़ी कम होता है, बहुत कम होता है। सो टाइटेनियम को इस नज़रिए से देखा जाता है कि ये, अ, मेटल ऑफ फ्यूचर है, ठीक है, भविष्य का धातु है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि which is the hardest in the following, निम्नलिखित में से सबसे कठोर कौन सा है? डायमंड, ग्लास, क्वार्ट्ज या फिर कार्बन। सो कौन इनमें से सबसे हार्डेस्ट, अ, है मेटल एक तरीके से एलिमेंट। सो यहाँ पे आपका डायमंड जो एलिमेंट है वो आपका सबसे हार्डेस्ट एलिमेंट है, ठीक है। अर्थ पे जो पाया जाने वाला सबसे हार्डेस्ट, हार्डेस्ट एलिमेंट कौन सा है? डायमंड। ये एक्चुअली क्या होता है कि कार्बन का क्या होता है, कोवेलेंट बॉन्ड होता है, ठीक है। ये खुद चार, अ, कोवेलेंट बॉन्ड से क्या होता है, बंधा होता है, और फिर जो आगे के होते हैं वो, अ, जो और जो अदर कार्बन से ये खुद फिर चार, अ, कार्बन से क्या होते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड से बंधे होते हैं। सो ये आपका एक तरीके का लैटिस फॉर्म करता है और ये सबसे हार्डेस्ट एलिमेंट होता है ऑन अर्थ, ठीक है। सो यहाँ पे आपका फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि what is the normal blood pressure of human, मनुष्य का सामान्य रक्तचाप कितना होता है। सो ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन है, सब कोई बता देगा इसको। सो यहाँ पे फर्स्ट आंसर आपका करेक्ट है one twenty by eighty M M H G, ठीक है। सो one twenty by eighty M M H G आपका नॉर्मल ब्लड प्रेशर का क्या होता है, रेंज होता है, ठीक है। अगर अगला क्वेश्चन देख लें हम लोग, तो अगला जो क्वेश्चन है हमारा, uh, when water is heated from zero degree to ten degree centigrade its volume will be, जब पानी को 0 डिग्री से 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म किया जाता है तो इसका आयतन क्या होगा। सो देखिए अगर हम बात करें वॉल्यूम का, ठीक है, वॉल्यूम का आयतन का, अ, वाटर के, सो ये आपका होता है simply volume is equals to inversely proportional to किसके होता है, डेंसिटी के, ठीक है, डेंसिटी के मतलब डेंसिटी ऑफ वाटर के। सो यहाँ पे जो डेंसिटी ऑफ वाटर होती है वो, अ, स्टार्टिंग के जो 4 डिग्री सेंटीग्रेड होता है इस पर क्या होती है, इंक्रीज होती है, ठीक है। अगर आप टेम्परेचर को बढ़ा रहे हो, ठीक है, टेम्परेचर को आप इंक्रीज करोगे सो डेंसिटी ऑफ वाटर भी इंक्रीज होगी। अगर ये इंक्रीज होगा तो जो वॉल्यूम होगा वो हमारा क्या होगा, घटेगा। लेकिन 4 डिग्री सेंटीग्रेड के बाद अगर आप टेम्परेचर को इंक्रीज करते जाओगे सो ये क्या होगा कि जो इसका डेंसिटी होगा वाटर का वो घटने लगेगा, ठीक है। अगर वो घटने लगेगा तो क्या होगा, यहाँ पे जो वॉल्यूम होगा वो आपका, अगर ये घटने लगा तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है तो वॉल्यूम आपका क्या होने लगेगा, बढ़ने लगेगा। इसका मतलब है कि अगर आप वाटर को हीट करते हो 0 डिग्री से स्टार्टिंग करते हो और 10 डिग्री तक जाते हो तो पहले 4 डिग्री सेंटीग्रेड तो क्या करेगा, घटेगा, लेकिन उसके बाद ये क्या होगा, बढ़ेगा, क्योंकि जो density of water, अ, 4 डिग्री सेंटीग्रेड तक क्या होती है, बढ़ती है, तो उस टाइम पे ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, इस वजह से वॉल्यूम जो है वो आपका घटेगा। और वहीं पे जो आपका टेम्परेचर बढ़ाते जाओगे आप 4 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर, सो जो आपका डेंसिटी ऑफ वाटर है वो घटेगा और वॉल्यूम उसका जो है आयतन वो बढ़ेगा। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, राइट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, the study of bones are under which branch of science, हड्डियों का जो अध्ययन होता है विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है। सो, कौन सा यहाँ पे ऑप्शन करेक्ट है, ऑस्टियोलॉजी, ओरोलॉजी, सेरोलॉजी या फिर जियोलॉजी। सो, यहाँ पे देखिए अगर हम बात करें हड्डियों का अध्ययन, हड्डियों का जो विज्ञान होता है, अ, वो कौन सा होता है, तो ऑस्टियोलॉजी, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन आपका क्या है, करेक्ट है। और अगर हम बात करें वहीं पे ओरोलॉजी का, तो ओरोलॉजी का क्या मतलब होता है, ये पर्वतों का, ठीक है, विज्ञान, पर्वतों का अध्ययन यहाँ पे, ठीक है, पर्वतों का अगर हम बात करें अध्ययन या विज्ञान, सो ये क्या होता है आपका ओरोलॉजी। और सेरोलॉजी जो होता है इसमें क्या होता है, इसमें ब्लड सीरम का स्टडी किया जाता है, ठीक है, ब्लड सीरम, मतलब रक्त सीरम का इसमें अध्ययन किया जाता है सेरोलॉजी में। और वहीं पे अगर हम बात करें जियोलॉजी, तो जियोलॉजी नाम से ही पता चलता है भूविज्ञान, ठीक है। सो भूविज्ञान का मतलब ही हो गया आपका कि ये धरती के अर्थ के बारे में, ठीक है, स्टडी जो होता है उसके रंग रूप आकार के बारे में स्टडी, ये क्या होता है आपका जियोलॉजी। सो यहाँ पे हड्डियों का अध्ययन की अगर हम बात करें तो कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा, ऑस्टियोलॉजी। सो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि what is the full form of sonar, S O N A R, sonar का पूर्ण रूप क्या है? सो, यहाँ पे सोलर नेविगेशन एंड रनिंग या फिर ship navigation and ranging, sound navigation and ranging या sound navigation and reflection. So जो करेक्ट आंसर है सोनार का जो फुल फॉर्म होता है साउंड नेविगेशन एंड रनिंग, ठीक है। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे क्या है, करेक्ट है। यहाँ पे साउंड नेविगेशन एंड रनिंग जो होता है इस सिस्टम के थ्रू क्या होता है कि जो बोट होते हैं, ठीक है, पानी में, वो क्या करते हैं सिंपली ये आपका नीचे, ठीक है, पानी के नीचे कोई भी ऑब्जेक्ट होता है उसके साथ कम्युनिकेट करना, उसको डिटेक्ट करना, ठीक है, ये काम करता है so sound navigation and ranging system, ठीक है। मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट अगर पानी के नीचे है तो कितना उसका डिस्टेंस है वो मेजर करना, इसको डिटेक्ट करना, ठीक है, इसके साथ कम्युनिकेट करना अगर यहाँ पे कोई है तो ये होता है आपका sound navigation and ranging system. So sonar यहाँ पे उसको शॉर्ट में बोलते हैं, ये हो जाएगा साउंड नेविगेशन एंड रनिंग। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि a liquid consist of five to thirty percent of acetic acid is known as. So पाँच से तीस परसेंट एसिटिक एसिड युक्त तरल को कहा जाता है। सो आरआरबी में काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो एसिटिक एसिड किस में होता है आपका, लाइम चूना में या फिर बोरिक एसिड में या फिर डेटॉल में या फिर विनेगर में, सिरका में। सो जो करेक्ट आंसर है आपका सिरका, ठीक है, विनेगर। यहाँ पे आपका एसिटिक एसिड इसमें पाया जाता है फाइव टू थर्टी परसेंट, ठीक है। सो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा विनेगर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, नाको, N A C O is an organisation dealing with. So नाको जो होता है एक संगठन है जो निम्नलिखित में से संबंधित है। किससे संबंधित है ये नाको? सो कैंसर या फिर चाइल्ड हेल्थ केयर या फिर आपका एड्स या फिर none of the above. So नाको जो है आपका, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है, national, national, N for national, A for क्या होता है एड्स, ठीक है, एड्स कंट्रोल, कंट्रोल प्रोग्राम, ठीक है। सो ये जो आपका नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम है, ये आपका नाम से ही पता चलता है किससे संबंधित है, एड्स से, ठीक है। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, राइट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि which of the following gases is used for extinguishing fire. निम्नलिखित में से किस गैस का उपयोग आग बुझाने के लिए किया जाता है? सो ये तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, सबको पता होगा। Sulphur dioxide, carbon dioxide, hydrogen chloride या फिर carbon monoxide. So correct answer है आपका कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। सो कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में आपको भी पता है कि जब ऑक्सीजन नहीं मिलता है तो आग क्या होता है, मतलब बुझ जाता है, ठीक है। सो सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है कि mycology is the branch of botany in which we study. So mycology वनस्पति विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम अध्ययन करते हैं। किसका अध्ययन करते हैं, फंगी का, एल्गी का या फिर बैक्टीरिया का या फिर वायरस का। सो कवक या फिर शैवाल या फिर बैक्टीरिया वायरस, किसका अध्ययन इसमें किया जाता है, माइकोलॉजी में। So mycology is the study of fungi, ठीक है, कवक, कवक का अध्ययन इसमें किया जाता है। सो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, राइट। वहीं पे अगर हम बात कर लें एल्गी, शैवाल का जो अध्ययन होता है ये किसके तहत किया जाता है, तो ये आपका होता है फाइकोलॉजी, ठीक है, फाइकोलॉजी। और वहीं पे अगर हम बात करें बैक्टीरिया, ठीक है, बैक्टीरिया का अध्ययन, अ, जो, अ, करते हैं वो क्या कहलाता है, ये कहलाता है माइक्रोबायोलॉजी, ठीक है, माइक्रोबायोलॉजी। और वहीं पे अगर हम बात करें वायरस, वायरस का जो अध्ययन है ये वायरोलॉजी हो जाएगा, ठीक है, वायरोलॉजी। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, which of the following blood group has no antigen, निम्नलिखित में से किस रक्त समूह में कोई एंटीजन नहीं है, ए, बी, ए बी या फिर ओ। तो देखिए अगर हम बात करें यहाँ पे एंटीबॉडी और एंटीजन की, तो दो चीज़ें आप याद रखिए फिलहाल में कि जिसमें कोई भी एंटीबॉडी नहीं पाई जाती है वो कौन होता है, ए बी, ठीक है, ए बी। और जिसमें कोई भी एंटीजन नहीं पाया जाता है वो क्या होता है, ओ। सो यहाँ पे पूछा गया आपसे कि, अ, जिसमें कोई एंटीजन नहीं होता है, सो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ओ, ठीक है। सो यहाँ पे ओ आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। जिसमें, अ, कौन सा रक्त समूह है जिसमें कोई भी एंटीजन नहीं पाया जाता है तो ओ हो जाएगा, ठीक है। ये क्या होता है आपका यूनिवर्सल डोनर होता है और ये क्या होता है आपका यूनिवर्सल एक्सेप्टर होता है, तो आपको पता ही होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, anthophobia is fear of the following. जो एंथोफोबिया होता है वो निम्नलिखित में से किसका डर है। सो अगर एंथोफोबिया किसी को हो जाता है तो उसको किस चीज़ से डर लगने लगता है, बॉस से, फायर से, फ्लावर्स से या फिर डॉग से। सो एंथोफोबिया रोग में, अ, फूलों से क्या लगने लगता है, डर लगने लगता है, ठीक है। अगर आपको एंथोफोबिया हो जाता है तो फ्लावर से डर लगने लग जाता है, तो सी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि to the person with the colour blindness red colour will appear, रंग अंधापन से पीड़ित व्यक्ति को लाल रंग दिखाई देगा। तो देखिए अगर किसी को कलर ब्लाइंडनेस हो जाता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसको, अ, मतलब कि हर चीज़ ब्लैक एंड वाइट दिखाई देने लगेगा, ठीक है। वहाँ पे क्या होगा कि जो कलर होता है, अ, वो कलर कुछ दूसरे कलर का दिखाई देने लगेगा। मेनली इसमें रेड, ग्रीन, येलो, अ, ब्लू और ऑरेंज यही सब कलर आते हैं जो थोड़ा मतलब अलग दिखने लगते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे अगर हम बात करें रेड कलर का, सो रेड कलर किस कलर का दिखाई देने लगता है कलर ब्लाइंडनेस में, सो ये आपका ग्रीन कलर का दिखाई देने लगता है, ठीक है। सो सेकेंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि inactive chemical to remove mosquito is, मच्छरों को दूर करने के लिए, अ, एक सक्रिय रसायन है। सो क्या है मच्छरों को दूर करने के लिए एक एक्टिव केमिकल, एल्थ्रिन्स, एट्रोपिन्स या फिर टू आइसोप्रॉक्सीफीमियल या फिर बेंजीन हेक्साक्लोरोफिन। सो यहाँ पे कौन सा एक्टिव, अ, केमिकल है मच्छरों को दूर करने के लिए, सो एल्थ्रिन्स, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। एल्थ्रिन्स क्या है, मच्छरों को दूर करने के लिए एक एक्टिव केमिकल है, ठीक है, एल्थ्रिन्स, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि which of the following scientist discovered polio vaccine. So निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने पोलियो वैक्सीन की खोज की। तो ये तो आपका एक तरीके का, अ, जनरल अवेयरनेस का भी क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है, जो कि साइंस से है कि वैक्सीन का खोज किसने किया था, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग या फिर रॉबर्ट कोच, एडवर्ड जेनर या फिर जॉन्स सॉल्क। सो जो करेक्ट, करेक्ट आंसर है आपका जॉन्स सॉल्क, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। कौन साइंटिस्ट यहाँ पे पोलियो वैक्सीन का खोज किया था किसने? सो जॉन्स सॉल्क यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि where is the pineal gland is situated, pineal ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? सो पीनियल ग्लैंड की अगर हम बात करें सो ये कहाँ पे स्थित होती है? यकृत, लीवर में, या फिर ब्रेन, मस्तिष्क में, या फिर किडनी में, या फिर एट्रस, गर्भाशय में, कहाँ पे ये होता है आपका पीनियल ग्लैंड? सो ये आपका मस्तिष्क में होता है, ठीक है। सो सेकंड ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। पीनियल ग्लैंड कहाँ पे स्थित होता है? ब्रेन में, मस्तिष्क में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, in an earthen pitcher the water remains cold due to the process of, मिट्टी के घड़े में पानी किस कारण से ठंडा रहता है? सो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हो सकता है कि मिट्टी के घड़े में पानी किस कारण से आखिरकार ठंडा रहता है। So sublimation, condensation, evaporation, none of the above. So काफ़ी इजी क्वेश्चन है वैसे। सो किसकी वजह से, यहाँ पे देखिए जैसे आपका बॉडी होता है, बॉडी में क्या होता है, आपके जो स्किन होता है, बॉडी के स्किन पे हल्के हल्के छोटे छोटे क्या होते हैं, छिद्र होते हैं, जिससे कि पसीना आपका क्या होता है, बाहर आता है। जब गर्मियों में पसीना क्या होता है, बाहर आता है, फिर आप इसको अगर टच करते हो तो जो आपका स्किन होता है वो काफ़ी ठंडा लगता है आपको, ठीक है। सो वैसे ही जो घड़ा होता है, जो मटका होता है, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे भी छोटे छोटे छिद्र होते हैं, ठीक है। अब जब इसमें पानी भरते हैं तो वो जो पानी होता है इस छिद्र में से हल्का हल्का रिस करके क्या आता है, बाहर आता है, और बाहर आने पे ये क्या होता है, एयर के कांटेक्ट में आता है। जब एयर के कांटेक्ट में आता है तो यहाँ पे इसका क्या हो जाता है, इवोपरेशन हो जाता है। मतलब यहाँ पे जो इसको, चूँकि एयर गर्म होती है गर्मी के दिनों में, तो हीट एनर्जी मिलने की वजह से ये क्या हो जाता है, भाप बन करके उड़ जाता है। और भाप की खासियत यही होती है कि ये जब उड़ता है तो अपने साथ साथ जितनी भी हीट एनर्जी इसकी होती है उसको भी एब्जॉर्ब करके लेकर के चला जाता है। तो जिससे क्या होता है, जो घड़े के अंदर का पानी होता है वो धीरे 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 क्या हो जाता है, ठंडा हो जाता है। लेकिन काफ़ी मतलब आप कुछ देर तक रखोगे तब सारा का सारा पानी क्या हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा, राइट। सो यहाँ पे किसकी वजह से आ, मिट्टी के घड़े का पानी ठंडा रहता है, एवोपरेशन के कारण, ठीक है। और जो सब्लिमेशन होता है आपको पता ही होगा कि यहाँ पे क्या होता है, कोई भी चीज़ सीधे क्या होता है, सॉलिड से आ, क्या गैस में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। मतलब बिना लिक्विड में कन्वर्ट हुए गैस में अगर कन्वर्ट हो जाए तो ये सब्लिमेशन ऊर्ध्वपातन होता है। और कंडेंसेशन के केस में क्या होता है, यहाँ पे आपका एक्चुअली जो गैस होता है वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, लिक्विड में, ठीक है। सो गैस को अगर लिक्विड में कन्वर्ट कर देते हैं तो ये आपका क्या कहलाता है, कंडेंसेशन। और एवोपरेशन में क्या होता है, जो पानी होता है वो क्या होता है, आपका भाप बन करके उड़ जाता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, वाष्पीकरण बोलते हैं। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि an astronaut sees the colour of the sky as, एक अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग इस प्रकार दिखाई देता है, मतलब किस प्रकार का दिखाई देता है। तो ये क्वेश्चन इससे रिलेटेड पहले भी हो चुका है। सो आकाश का जो रंग होता है वो आ, कैसा होता है, काला रंग का होता है, हमको नीला दिखाई देता है, किसकी वजह से, मैंने अभी क्वेश्चन में डिस्कस किया था इससे पहले वाले में, तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट की वजह से, ठीक है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट।
इसकी वजह से अगर हम बात करें तो आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। अदरवाइज एस्ट्रोनॉट जो होते हैं, अंतरिक्ष यात्री, उनको ये ब्लैक कलर का दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि brass gets fade colour in air due to the presence of, हवा में पीतल का रंग फीका पड़ जाता है इसकी उपस्थिति के कारण। सो किसकी उपस्थिति के कारण? जो ब्रास होता है, पीतल होता है, उसका कलर जो होता है वो फीका पड़ जाता है। Oxygen, hydrogen sulphide, carbon dioxide या फिर नाइट्रोजन। सो यहाँ पे जो हाइड्रोजन सल्फाइड होता है इसकी वजह से जो पीतल का रंग होता है वो फीका पड़ जाता है, ठीक है। जो पीतल ब्रॉस, ब्रॉस किसका एलॉय होता है? सो ये आपका कॉपर और जिंक का एलॉय होता है, ठीक है। कॉपर एंड जिंक का एलॉय होता है जिसमें कॉपर आपका 66% और जिंक कितना होता है 34%। सो ये जो होता है हवा में इसका रंग फीका पड़ जाता है हाइड्रोजन सल्फाइड की वजह से। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि which of the following acid do not contain oxygen, निम्नलिखित में से किस एसिड में ऑक्सीजन नहीं होती है? सो, कौन सा एसिड है जिसमें ऑक्सीजन नहीं होता है? नाइट्रिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड या फिर हाइड्रोक्लोरिक एसिड या फिर none of the above. So जो नाइट्रिक एसिड होता है ये होता है एच एन ओ थ्री, ठीक है, इसमें आपका ऑक्सीजन होता है। बाकी sulphuric acid H two S O four, इसमें भी आपका क्या होता है, ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है। अ, लेकिन यहाँ पे जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है एच सी एल, इसमें हाइड्रोजन प्रेजेंट नहीं होता है, तो ये सिंपल हो जाएगा आपके लिए। थर्ड ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि व्हाट इज हाइड्रोपोनिक्स, हाइड्रोपोनिक्स क्या है? प्लांट्स विदाउट सॉइल इनरिचमेंट, मृदा संवर्धन के बिना पौधे, या फिर ग्राफ्टिंग प्लांट, या फिर स्टडी ऑफ वेजिटेबल्स, या फिर सॉइल कंजर्वेशन, मृदा संरक्षण। तो हाइड्रोपोनिक्स में क्या होता है ना कि यहाँ पे बिना मिट्टी के, बिना मिट्टी के पौधों को पोषक तत्व अगर देना है तो वो पानी के थ्रू दिया जाता है, ठीक है। मतलब अगर लेट अस सपोज करिए कि इतनी आबादी बढ़ जाएगी अगर, तो ज़मीन तो बचेगा नहीं, फिर कहाँ पे आप पौधे उगाओगे, पेड़ पौधे, मतलब आप अपने खाने के लिए भी सब्जियाँ वगैरह कहाँ पे उगाओगे। तो उसके लिए एक, अम, यहाँ पे, अ, वर्ड यूज किया जाता है हाइड्रोपोनिक्स। इसमें क्या होता है कि जो, अ, पौधे होते हैं, अ, उनको वाटर में, ठीक है, पानी में क्या किया जाता है, उगाया जाता है, उसी के थ्रू उसको पोषक तत्व दिया जाता है, हर कुछ उसी के थ्रू प्रोवाइड किया जाता है। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा प्लांट्स विदाउट सॉइल एनरिचमेंट, ठीक है, मतलब मृदा संवर्धन के बिना ही पौधे, ठीक है, पानी के थ्रू केवल। सो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट, ठीक है, A plants without soil enrichment, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, हाइड्रोपोनिक्स। सो ठीक है, यहाँ तक आपके 80 क्वेश्चन हो जाते हैं, ठीक है, मतलब आज के 40 क्वेश्चन। सो ये आपका रहा प्रैक्टिस क्लास सेकेंड, ठीक है। सो ठीक है, फिर यहीं तक करते हैं, आगे के जितने भी अभी वीडियोज़ हैं ऐसे ही आते रहेंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you, tata and bye bye.